Hello everyone, welcome again to learn with Itiman. RPSC की तरफ से न्यू अपडेट आई है। आज की ही डेट आप देख सकते हैं पंद्रह छः दो हज़ार तेईस की, जो आप लगभग जो है वो छः सात या उससे भी अधिक जो है अभी news डाली गई हैं। और ये news जो है संबंधित है मॉडल Answer Key से, साथ में कट ऑफ मार्क्स जो है वो इंग्लिश के सेकंड ग्रेड संस्कृत डिपार्टमेंट की तरफ से जारी किए गए हैं। और भी बात हम करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो में बिल्कुल जो है वो अंत तक देखिए, तभी आपको सभी चीज़ें पता लगेंगी। कोई भी चीज़ जो है यदि आप स्टार्टिंग करते हैं किसी चीज़ को देखने की या फिर पढ़ाई की ही करते हैं तो बिल्कुल अंत तक जाया करें, तभी उसका जो है वो बेनिफिट आप लोगों को मिलेगा। यहाँ पर जो भी नई अपडेट आती है वो मैं आप लोगों के साथ फटाफट से शेयर करती हूँ ताकि आप लोग उसे जान सकें, चाहे वो पढ़ाई से संबंधित हो, चाहे वो कोई news से संबंधित हो जो कि स्टूडेंट के लिए ही होती है। तो यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें यदि आपका मन है तो। और अगर कोई भी जो है आप लोगों को वीडियो पहले नहीं मिल पाता है तो उसके लिए आप लोग जो है बेल बटन को जरूर प्रेस करें जो कि सब्सक्राइब के साइड में होता है, ठीक है, ताकि टाइम टू टाइम आपको जो है जो भी नई वीडियो आती है मेरी वो आप लोगों को पता लग सके। इसके साथ जो है वो हम पढ़ाई भी जो है वो बिल्कुल रेगुलर कर रहे हैं, Answer Key जो है वो आ रही हैं, बच्चों के सिलेक्शन हो रहे हैं, ठीक है। और जो बच्चे जो है बिल्कुल जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, रोल नंबर जिनको नहीं नज़र आए हैं, जो भी अभी रिजल्ट आउट हुए हैं, बिल्कुल परेशान नहीं हो, अभी आगे और भी वैकेंसीज हैं, आप लोग अपनी पढ़ाई जो है वो लगातार जारी रखें। तो चलिए सबसे पहले जो है यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं कि मॉडल Answer Key जो है संस्कृत डिपार्टमेंट की तरफ से सेकंड ग्रेड की जी के ग्रुप ए की जारी हुई है, जी के ग्रुप बी की जारी हुई है, ठीक है। इसके अलावा सोशल साइंस की जारी हो चुकी है, हिंदी की जारी हो चुकी है, साइंस की जारी हो गई है, संस्कृत की, मैथ की और इंग्लिश की जारी हो गई है, ठीक है। अब जो है वो एक सब्जेक्ट जो इंग्लिश का जो सब्जेक्ट है इसकी कट ऑफ मार्क्स और जो बच्चों की लिस्ट है, सिलेक्टेड बच्चों की जो लिस्ट है दो गुना बच्चों की, वह भी जारी हो गई है। चलिए इसको देख लेते हैं हम कि इसकी कट ऑफ जो है वो कितनी आई है और कौन-कौन से बच्चे जो कि इंग्लिश में पास हुए हैं दो गुना में। तो यहाँ पर जो है इंग्लिश सब्जेक्ट आप जानते ही हैं, बहुत कम जो है कंपटीशन इंग्लिश में ही देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये रहे रोल नंबर। तो जो भी बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, कॉन्ग्रेचुलेशन इन बच्चों को, 65 कुल कैंडिडेट हैं यहाँ पर। रोल नंबर जो है वो आप बिल्कुल आराम से यहाँ पर देख लें कि आपका रोल नंबर इसमें है या नहीं है, ठीक है। उसके बाद जो है वो हम बात करेंगे कट ऑफ की। अभी तक RPSC की जो है कट ऑफ जैसी जैसी आप लोग देख रहे हैं सभी की, अब जो है संस्कृत डिपार्टमेंट की तरफ से जो है सेकंड ग्रेड की कट ऑफ जो है वह भी अब जारी होना स्टार्ट हो गई है और फटाफट से जो है ये काम भी पूरा हो ही जाएगा।
यहाँ पर जनरल की जो कट ऑफ गई है वह है 324.36 गई है। ईडब्ल्यूएस की जो है थोड़ी सी इससे जो है वो कम गई है, 312.59 गई है। एससी की 274.48 गई है, एसटी की 248.30 गई है, ओबीसी की देखिए 317.78 गई है और वहीं एमबीसी की 278.52 गई है। ठीक है, तो जब एक गुना बच्चों का जब चयन होता है तो कट ऑफ जो है वो आप थोड़ी सी जो है वो आप देखिए थोड़ा सा ऊपर चली जाती है, यानी आप ज़्यादा से ज़्यादा मान सकते हो कि जो तीन क्वेश्चन तक जो है ऊपर चली जाती है। ठीक है, यानी कट ऑफ मार्क्स जो 324 हैं तो यहाँ पर तीन क्वेश्चन के जो मार्क्स हैं वो आप जोड़ लें। तो यहाँ पर Answer Key जो है वो जारी हो गई है, कट ऑफ जो है वह भी जारी हो गई। अब आप जो है वो बिल्कुल मिलान कर सकते हैं कि हमारे कितने आंसर सही हुए हैं, कट ऑफ मार्क्स जो भी जारी की गई है उससे जो हम कितना ऊपर हैं, क्या एक गुना में जो है वो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा या नहीं हो जाएगा। ठीक है, तो जहां इंग्लिश के स्टूडेंट हैं तो यहाँ दो गुना बच्चों की जो जारी हुई है 324.36। जब एक गुना बच्चों की जब बात होगी तो यहाँ पर आप जो है यहाँ छः से आठ जो मार्क्स हैं वो आप जोड़ लें। यदि आपके इतने हैं तो आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन है। ठीक है, इससे अधिक तो नहीं जाती है। यदि कोई बच्चे ऐसे सोच रहे हों कि ये तो सेकंड दो गुना बच्चों की जारी हुई है और एक गुना की जब जारी हुई पता नहीं हमारा नंबर आएगा कि नहीं आएगा, आप मॉडल Answer Key से अपना आंसर जो है वो चेक कर लें। उसके बाद जो है यहाँ कट ऑफ देखें, यदि कट ऑफ से जो है वो आप लोग जो है वो छः नंबर तक अधिक हैं तो आप बिल्कुल आप फाइनल लिस्ट में शामिल ज़रूर होंगे। ठीक है, और यहाँ पर देखिए एक्स सर्विसमैन की जो कट ऑफ है वो 259.39 गई है। ठीक है, इसके अलावा फिजिकल जो कि शारीरिक तौर पर जो जिनमें कमी होती है तो उनके लिए 191.72 गई है। तो ये अब देखिएगा आप कि एक दो दिन में जो है जितने भी सब्जेक्ट जिनकी भी Answer Key जारी हुई है उनकी फटाफट से जो है जारी हो जाएगी, कट ऑफ मार्क्स भी जारी हो जाएंगे और सभी बच्चे जो है वो RPSC की जो कट ऑफ और संस्कृत डिपार्टमेंट की जो कट ऑफ है सभी का वेट कर रहे हैं। तो अब बिल्कुल आपका इंतज़ार ख़त्म है। लगभग ये मानिए कि इस मंथ के एंड तक सभी रिजल्ट भी जारी हो जाएंगे, जो भी प्रोसेस चल रही है वो आगे की ओर बढ़ जाएगी। और जिन बच्चों का सिलेक्शन हो रहा है तो मैं उन लोगों को कहूँगी कि बहुत बहुत बधाई, लेकिन साथ में आपके जो भी साथी हैं, भाई बहन हैं, जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है, एक दो मार्क्स से रह गए हैं, दो गुना में नहीं आ पाया है या फिर दो गुना में तो आ गया है, Answer Key से उन्होंने मिलान भी कर लिया है, लेकिन उनको ऐसा महसूस हो रहा है कि हम एक गुना में नहीं आ पाएंगे, तो प्लीज़ उनका सहयोग करें, साथ दें, उनको उनका हौसला बांधें। ठीक है, क्योंकि सबसे ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरत जो है उन सभी को आप लोगों की इसी वक्त है।
ठीक है, इस वक्त जो है वो साथ ना छोड़ें। जब पढ़ाई करते हैं तो कंपटीशन रहता है, तब बच्चे एक दूसरे का साथ भी देते हैं। लेकिन जब Answer Key आ जाती है, रिजल्ट आ जाते हैं और किन जिन बच्चों का हो जाता है तो वो लोग जो है वो भूल जाते हैं कि हमारे साथी जो है उनका सिलेक्शन नहीं हुआ। ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना है, उन लोगों को हौसला बनाना है कि इस बार जो आपका हुआ है तो नेक्स्ट बार जो है उनका होगा ही। ठीक है, जो भी पढ़ाई है उसको जो भी बच्चे रेगुलर करते हैं, कई बच्चे जो है वो चार चार पाँच पाँच साल जो है वो एक सब्जेक्ट को लेकर तैयारी करते हैं, एक एग्ज़ाम को लेकर तैयारी करते हैं तो उनका सिलेक्शन भी होता है। कई बच्चों का जो है वो पहली साल में ही हो जाता है। ठीक है, तो थोड़ा आगे पीछे जो है वो चलता है लेकिन हो जाता है। ऐसा किसी को भी हिम्मत नहीं हारनी है, क्योंकि ये छोटी छोटी चीज़ें हैं लाइफ में, एग्ज़ाम भी एक छोटा पार्ट है। ठीक है, ये पूरी लाइफ नहीं है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.